लास्ट के 5 डेज में आपका कैसा स्टडी स्ट्रेटेजी होना चाहिए ca inter may 23 के लिए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है CA Pratik Thakkar. Let's begin, शुरुआत करते हैं। सबसे पहली बात आपको ये ध्यान में रखनी है कि लास्ट के अब 5 डेज में या 3 डेज बचे या 5 डेज बचे, आपको कोई भी चीज न्यू नहीं पढ़नी है। यस, मैं आपको सही कह रहा हूं, आपको कोई भी नया कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ना चाहिए। अगर आप नया कॉन्सेप्ट पढ़ने जाओगे आपको समझ में नहीं आएगा, उसमें आपका टाइम वेस्ट हो जाएगा और जो चीजें आपकी पढ़नी चाहिए, आपका गोल है, वो आप कंप्लीट नहीं कर पाओगे। अल्टीमेटली आप डीमोटिवेशन फील करोगे। बेटर चीज है, नया कॉन्सेप्ट आया, ठीक है भाई भूल जाओ, ऐसा ही सोचो आपके लिए वो था ही नहीं। अगर अब अगर आप करने जाओगे तो आपके लिए टाइम वेस्ट वाली चीज होगी। तो न्यू कॉन्सेप्ट आपको नहीं करना है। मैं नया क्वेश्चन नहीं बोल रहा, अगर आपने कोई कॉन्सेप्ट ऑलरेडी किया है और उसी का कोई क्वेश्चन है तो डेफिनेटली आपको पढ़ना चाहिए और देखना चाहिए कि कौन सी ऐसी चीज है जो उस कॉन्सेप्ट को पढ़ने के बाद भी छूट गई, तो ऐसा शायद हो सकता है। अपना सिलेबस बहुत लेंदी है, उसको कवर करना बहुत मुश्किल है। अगर मैं आपको ये बोलूं कि मैं आपको कुछ ऐसे क्वेश्चन दे दूं जिसमें से आपको on an average 70 to 80 marks का एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस है, तो कैसा होगा? बहुत बढ़िया ना, बहुत इजीली आप पास भी हो सकते हो और बहुत इजीली 300 प्लस भी स्कोर कर सकते हो। इसीलिए मैंने आपके लिए बनाया है पूरे लास्ट 9 अटेम्प्ट का एनालिसिस करके ऐसे 80 टू 100 क्वेश्चंस निकाले हैं जिसमें से आप एक्सपेक्ट कर सकते हो 70 टू 80 मार्क्स के same questions from our booklet. तो इस क्वेश्चंस एंड आंसर को आपको करना बहुत जरूरी है। बहुत कम समय है, try to do this questions 2 to 3 times. ये बुक का आपको ऑनलाइन एक्सेस मिल जाएगा, mobile access and PC access आपको मिल जाएगा। आप मिनिमम कॉस्ट पे इसे परचेज कर सकते हो। मैंने प्राइस बहुत कम कर दिया है ताकि हर स्टूडेंट इसको एक्सेस कर सके, इसको पढ़े एंड अपनी एग्जाम में पास हो सके। आपको भी पता है कि ca inter की एग्जाम में रिजल्ट अपना 15 या तो 20% देखने को मिलता है, यानी आपको बाकी के 80% स्टूडेंट से आगे निकलना पड़ेगा, उनसे कुछ हटके करना पड़ेगा। अगर आप ये important questions 2 to 3 times भी कर लेते हो तो बहुत ईजी आपके लिए इस एग्जाम को पास होना। इस क्वेश्चंस को परचेज करने के लिए आप हमारी एप्लीकेशन स्टडी बडी क्लब को इंस्टॉल कर सकते हो, लिंक मैंने कमेंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उसे इंस्टॉल करिए। एंड अगर रजिस्ट्रेशन अभी भी ओपन है तो आप जरूर से उसे परचेज कर लीजिए at minimum cost around 2000 rupees. अब ये बस आपको सोचना है कि 2000 रुपए इंपॉर्टेंट है आपके लिए या आपके करियर के 6 महीने। और अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे WhatsApp कर सकते हो इस नंबर पे, ये नंबर आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, इस नंबर पे आप मुझे WhatsApp कर सकते हो अगर आपको कोई भी Query है तो। एक और चीज आपको ये ध्यान में रखनी है कि आपको ग्रुप स्टडी को जितना हो सके उतना अवॉइड करो। अब देखो लास्ट के 3 टू 5 डेज आपके पास बचे हैं और इसमें ग्रुप स्टडी में हालांकि आपको हार्ड चीजें इजीली समझ में आ जाती है, याद रह जाती है, बट प्रॉब्लम ये होता है कि टाइम बहुत वेस्ट होता है। जो क्वेश्चन आप 10 मिनट में कर सकते हो उसमें 20-20 मिनट लग जाती है, क्योंकि सभी लोग अपना डिस्कशन लगाते हैं, सभी अपना नॉलेज और ज्ञान देना शुरू कर देते हैं। ये सही भी है बट अभी टाइम बहुत कम है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि हो सके उतना मिनिमम ग्रुप स्टडी करिए। सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ये आपको लगे कि भैया ये क्वेश्चन मेरे को नहीं आ रहा और इसके लिए मेरे को बैठना पड़ेगा, तभी बैठिए।
अदरवाइज ग्रुप स्टडी को अवॉइड करिए, ठीक है। तो ये कुछ चीजें आप जरूर से ध्यान में रखिए। कोई भी चीज नहीं मत पढ़िए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के एंड आंसर्स की लिस्ट पूरी बनाई गई है, जल्दी से उसे परचेस करिए, पढ़ना शुरू कर दीजिए। अभी भी आप उस क्वेश्चंस को पढ़ के पास हो सकते हो। एंड थर्ड थिंग आपको जो ध्यान में रखनी है कि आपको ग्रुप स्टडी जितना हो सके उतना कम करना है। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है एंड अगर यस तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर से करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Thank you so much. जय हिंद।